इस क्वेश्चन में करना क्या है, देखो ये ना दो पार्ट दिए हुए हैं सेम लेंथ के, यहां से यहां तक की जो लेंथ है उतनी ही लेंथ यहां से यहां तक की है, यानी कि रफ और स्मूथ पार्ट जो है वो इक्वल लेंथ के हैं। अब क्या करना है, यहां से रेस्ट से एक ब्लॉक है, कुछ मास दिया होगा, इसका एम ले लेते हैं, चलो एम मास का ब्लॉक है, उसको यहां से छोड़ा, जितनी स्पीड उसने यहां तक गेन करी, मान लो उसने यहां पे we speed gain कर ली, कितनी स्पीड गेन कर ली, वी। अब यहां से ऑब्वियसली रफ है तो यहां पे रिटार्डेशन स्टार्ट हुई और यहां पे दोबारा वो किस पे आ गया, रेस्ट पे आ गया, यानी कि जितनी रेस्ट से जितनी स्पीड उसने गेन की थी यहाँ पे उतनी सारी स्पीड यहाँ पे लॉस कर लिया उसने। तो आप बताओ म्यू और थीटा के बीच में रिलेशन क्या होगा। तो पहले तो मैं यहां से यहां तक का गेम देखता हूं स्मूथ वाले पार्ट में, ठीक है। इसकी लेंथ को भी मैं एस लेके चलता हूं, इसकी लेंथ को भी मैं एस लेके चलता हूं, ठीक है। स्मूथ वाले पार्ट को देखते हैं पहले, चलो स्मूथ वाले पार्ट में क्या करना होगा हमें, स्मूथ वाले पार्ट में क्या करें हम, चलिए देख लेते हैं। यहां से यहां तक इसको एक्सेलरेशन कितनी मिली होगी, हमको पता ऑलरेडी जी साइन थीटा की एक्सेलरेशन मिलती है, वो भी आपको बताया हूं। जब ब्लॉक को आप ऐसे रखोगे तो यहाँ पे नॉर्मल फोर्स लगेगा, यहाँ पे एम जी कॉस थीटा लगेगा और इस तरफ एम जी साइन थीटा लगेगा। जब नीचे की तरफ एम जी साइन थीटा लग रहा है तो जी साइन थीटा की एक्सेलरेशन उसको मिलेगी स्मूथ वाले केस में, ठीक है। तो मैं इसके लिए अगर इक्वेशन लिख देता हूं, जरूरत होगी तो ठीक है, वैसे तो पढ़ सकते हैं, जरूरत नहीं है। ऐसा, ऐसा ना देख लें हम, ऐसा ना करें, यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट सीधा लगाते हैं, कितने की एक्सेलरेशन मिल रही है इसको यहां से यहां तक, जी साइन थीटा की। अगर पाथ लेंथ सेम है और जितनी स्पीड उसने अचीव की है उतनी ही लॉस कर ली है, तो मैं मान सकता हूं कि इस पार्ट के अंदर जो रिटार्डेशन होगी वो भी जी साइन थीटा होगी, क्योंकि भाई ध्यान से समझो, जीरो से वी तक लेके आया, कितना एक्सेलरेशन से, जी साइन थीटा से। टाइम को मत लगाओ यहाँ पे, लेंथ देखो, मैं आपको बताता हूं कैसे। ये मतलब अगर आप देख के समझ लो तो इजी है, नहीं देख के समझ पा रहे हो तो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं, वरना देख के क्वेश्चन एक मिनट में होता है आराम से। देखो यहाँ पे स्पीड उसने यहां से यहां तक उसने स्पीड कितनी अचीव की, v square equal to two into g sine theta into s. जब मैं रफ में लगाऊंगा, यहां पे रफ वाले पार्ट में इक्वेशन लगाऊंगा, तो रफ वाले पार्ट में इक्वेशन क्या लगेगी, देखो यहां पे क्या किया था मैंने, फाइनल का स्क्वायर इक्वल टू जीरो का square plus two into g g sine theta थी यहाँ पे इंटू एस। यहाँ पे रफ में लगाऊंगा तो वी से जीरो जाती है, तो ये जगह zero square equal to v square. मैं मानता हूं यहाँ पे रिटार्डेशन जो है वो ए है, मुझे नहीं पता जी साइन थीटा, वो तो सिमेट्री से मैं आपको समझाने की अभी कोशिश करूंगा। रिटार्डेशन ए है, v square plus two into minus a into s, तो वी स्क्वायर किसके बराबर आ गया, two into a into s. अगर मैं इस इक्वेशन को और इस इक्वेशन को कंपेयर करूं तो मैं समझूंगा कि जो एक्सेलरेशन थी ऊपर वाले पार्ट में उतनी ही रिटार्डेशन यहां से यहां होनी चाहिए। कि तो यहां इन दोनों के क्वेश्चन को कंपेयर करो ना आप, कितना आ गया, A equal to G sine theta आ गया। तो नीचे वाले रफ पार्ट में इतनी रिटार्डेशन चाहिए, बट नीचे वाले पार्ट में एक्चुअल गेम क्या चल रहा है वो देखो। नीचे वाले पार्ट में एक्चुअल गेम ये है कि जी साइन थीटा नीचे की तरफ होगा और ऊपर की तरफ कितना रिटार्डेशन मिल रहा होगा, पता ना आपको, mu M G cos theta लगता है, एम हटा दो ना वहां से, एक्सेलरेशन निकाल रहे हैं हम। तो नीचे की तरफ M G sine theta force लग रहा था, तो उसके कारण एक्सेलरेशन कितनी, जी साइन थीटा। ऊपर की तरफ force mu M G cos theta लगेगा, एम हटा दो, म्यू जी कॉस थीटा, और ये इसको डोमिनेट करेगा, है ना, क्योंकि रिटार्डेशन नेट है इसकी, यहां से यहां तक नेट रिटार्डेशन ऊपर की तरफ है, तो mu g cos theta minus g sine theta that should be equal to A, है ना, जो भी यहां से यहां तक की रिटार्डेशन होनी चाहिए। और वो ए की वैल्यू हमने कितनी निकाली है, जी साइन थीटा, तो पुट कर दो mu g cos theta minus g sine theta equal to g sine theta, ये आ जाएगा mu g cos theta equal to two g sine theta, g से जी गया। अब क्या करना है, म्यू का आंसर निकालना है, टू टेन थीटा आंसर आ जाएगा। आप समझ गए ना क्या कह रहा हूं मैं। अब ये सब करने के अलावा आपका कॉमन सेंस ये कहता है कि अगर यहां से यहां तक उसकी एक्सेलरेशन जी साइन थीटा थी, तो यहां से यहां तक उसकी रिटार्डेशन भी जी साइन थीटा होनी चाहिए। और यहां पे रिटार्डेशन का फॉर्मूला क्या है, ये होना चाहिए, रफ वाले पार्ट में उसको जी साइन थीटा के बराबर रख दो। ये सॉल्व करना, ये करना, ये करना, इनको कंपेयर करने की जरूरत नहीं है अगर आप उतना कॉमन सेंस लगा सको। हाँ, टाइम, टाइम भी उतना ही आएगा। यहां से यहां तक जितना टाइम लगा रेस्ट से वी तक पहुंचने में, यहां से यहां तक उतना ही टाइम लगेगा वी से दोबारा रेस्ट में आने में, क्योंकि सारी ना कंडीशन सिमिलर है। यहाँ पे एस सेम है, ठीक है, वी जीरो जीरो, समझ गए ना आप, काफी सारे आपने क्वेश्चन सॉल्व किए होंगे, मुझे आप पे पूरा भरोसा है। चलिए।